हेलो फ्रेंड, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सभी लोग? आपका इस नया चैनल में हार्दिक स्वागत है। आपकी कहानी मेरी जुबानी। आज हमारा नया टॉपिक है कड़वा सच। यकीन मानिए, ये टॉपिक बड़े ही मज़ेदार है और पूरा देखिए, स्किप करके मत जाइए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। जिस तरह मानव जन्म के बाद भूल जाता है, उसका मरना निश्चित है। बिल्कुल सही है। मानव जन्म लेता है धरती पे तो वह भूल जाता है कि उसका मरना भी निश्चित है, लेकिन इस जीवन में वह क्या नहीं करता, उसे लगता है वह ही सब कुछ है। और इस नए जीवन में उसे लगता ही है वह सब कुछ है, यानी वह सबसे ऊपरी है। अगर उसके पास पैसा है, गाड़ी है, बंगला है, सब कुछ है, तो उसको लगता है वह ही सब कुछ है। अगर आपके पास पैसा हो तो उसे अच्छे काम में लगाइए। मेरा मानना है अगर आपके पास पैसा है तो आप अच्छे काम में लगाइए, आप किसी गरीब को दीजिए, आप किसी समाज में इतने सारे दुखियारे पड़े हैं, बहुत सारी टॉपिक है, आप वहाँ पर लगाइए। यकीन मानिए आपको दिल को बहुत ही सुकून मिलेगा। मेरा मानना है आज इस युग में बेटा बाप का नहीं रहा, बेटी माँ की बात नहीं सुनती, भाई भाई का नहीं। क्या यही हमारा सच है? हाँ बिल्कुल, एकदम सही बात है। आज के इस नए युग में आज जो नया दौर चल रहा है, बेटा बाप का नहीं रहता, बेटी जो है माँ माँ जो बेटी बेटी को पाल पोस कर बड़ी की रहती है, वही आज के इस युग में अपने संस्कार को भूल कर अपनी माँ की बात नहीं सुनती हैं। और भाई भाई का आज जानते हैं इस बेरोजगार ज़िंदगी में जहाँ सब लोग पैसे के होड़ में आगे बढ़ने की कोशिश लगे रहते हैं, वहीं पर भाई भाई का नहीं रहता है। आप एक कहानी सुने होंगे कि जब एक लकड़ी रहती है और कई गट्ठर रहते हैं, जब उसको अलग अलग कर दिया जाता है तो वह सब लोग अलग हो जाते हैं। और जैसे ही उस गट्ठर को दे दिया जाए और उसको तोड़ने के लिए कहा जाए तो वही गट्ठर अलग बिल्कुल नहीं टूटती है। एक एक अगर लकड़ी रहती है तो आराम से आप तोड़ देंगे, लेकिन अगर आपको एक बंडल दिया जाए तो आपको तोड़ पाएंगे? बिल्कुल नहीं। क्या यही क्या यही हमारा सच है? बिल्कुल हाँ। आप भले यकीन मत मानिए, लेकिन सबके सबका यही सच है। हर घर की बात ये है। एक वह दौर था जब लोग पेड़ों के नीचे बैठकर आपस में घंटों बात किया करते थे। बिल्कुल सही है। आप जानते हैं, मेगस्थनीज भी ये इस बात को कहा है कि जब एक दौर था भारत में, जो एक दौर था बहुत ही सुनहरा था, लोग आपस में बैठकर पेड़ों के नीचे घंटों बात किया करते थे। ऐसा मानो कि कोई दुखी नहीं है।
तब सबके अंदर प्यार था, एकदम सही है, तब सबके अंदर प्यार था, लेकिन आज क्या है? आज की आज की तरह नहीं, बस कड़वाहट पाल कर बैठे हैं। बिल्कुल सही है, आज के इस युग में, आज के इस दौर में लोग कड़वाहट पाल के बैठे हैं। अभी आप आप ही को ले लीजिए, अभी अभी आपके कोई दोस्त हैं, कंपटीशन युग चल रहा है आज के इस युग में, और दोनों दोस्त बहुत ही अच्छे प्यारे दोस्त हैं, और जैसे ही एक दोस्त का नंबर अच्छा आ जाए तो दोनों के बीच में ज़रूर मनमुटाव शुरू हो जाता है, और दोनों नंबर आने के चक्कर में और इस युग में आगे बढ़ने के चक्कर में एक दूसरे का ही दुश्मन बन जाते हैं। उनको पता भी नहीं चलता है कैसे, क्योंकि ये सच्ची कड़ुआ, ये सच्चा कड़ुआहट है, ये सच्ची कहानी है, सबके बीच ऐसा होता है। हमें सबसे प्यार करना चाहिए, चाहे अमीर हो या गरीब, और आपस में एकता बनाकर अपने से रहें ताकि माँ बाप के साथ लोगों को गर्व हो। एकदम मेरी सबसे फेवरेट लाइन है कि हमें सबके साथ रहनी चाहिए, अमीर हो या गरीब। भेदभाव हमारे इस जीवन में जब भीमराव अंबेडकर जो है संविधान बना रहे थे तब वो ख़त्म करके गए हैं कि भेदभाव हमें ख़त्म करनी चाहिए। तो हम लोग तो, हमको तो और अपने संविधान की बात माननी चाहिए और हमको संविधान के ही रास्ते पे चलनी चाहिए और बल्कि भेदभाव नहीं रखना चाहिए, चाहे चाहे कोई अमीर हो चाहे गरीब, एक दूसरे का सपोर्ट करिए, एक दूसरे का हिम्मत बनिए, चाहे वो किसी भी धर्म का क्यों ना हो। हम लोगों को एक रहने की ज़रूरत है, यही सच्ची कहा सच सच्ची बात है। और ताकि ऐसा हो, एक दौर ये आए कि सारे हमारे जो समाज में लोग हैं सब लोग इकट्ठा होकर आपस में पहले की तरह बात करें, आपस में पहले की तरह ज़िंदगी बिताएं। एक पल के लिए आप बिता कर देखिए, यकीन मानिए आपको बहुत ही सुकून महसूस होगा। आज जो हम लोग मोबाइल चलाते हैं, घंटों देते हैं और उसी घंटों मोबाइल के बीच में अपने परिवार को भूल जा रहे हैं और बिल्कुल एक दूसरे को समय नहीं दे पा रहे हैं। आप समय देख कर देखिए, आप बात करके माँ बाप से देखिए, परिवार से, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। और जो मोबाइल आप चला रहे हैं उसे छोड़कर कभी आप मुस्कुराइए, अपनों के बीच में रहिए, आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा। और एक समय ये आएगा कि आपके माँ बाप को आपसे ज़्यादा गर्व कभी किसी पर होगा ही नहीं, और हर कोई चाहेगा कि मुझे ऐसा ही बेटा दे और ऐसे ही बेटी दे। तो अगर मेरी कहानी आपको अच्छी लगी हो तो आप ज़रूर इस कहानी से क्या सीखे हैं आप ज़रूर कमेंट कीजिए। जय हिंद।